नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव और दोपहर चर्चा में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तमाम तरह की घटनाएं होती है, पर कुछ घटना ऐसी होती है दिल से दिल दहल जाता है। uttar pradesh के Kaushambi जिले में दिल दहला देने वाली घटना सामने आई। घटना कानों के पर्दे को फाड़ते हुए जहन में उतर गई। Kaushambi में दरिंदगी के बाद कानून व्यवस्था पर लगातार सवाल उठ रहा है। इसको लेकर राजनीति भी गर्मा चुकी है। विपक्ष ने कानून व्यवस्था पर सवाल उठाते हुए कुंभकर्णी नींद से जगाने की नसीहत भी डाली है। दरअसल Kaushambi में रेप पीड़िता युवती की दिन दहाड़े सड़क पर कुल्हाड़ी से मारकर हत्या कर दी गई और हत्या की है रेप पीड़िता के जो भाई है जिसने रेप किया था उसने यहाँ पर हत्या की है। और जानकारी के मुताबिक जो रेप पीड़िता है उससे लगातार जो दुष्कर्म करने वाला आरोपी था, उसका परिवार था, वो लगातार समझौते का दबाव बना रहा था। और जब इसकी समझौते की दबाव बनाने के चलते परेशान होकर युवती पुलिस के पास जाती है तो उसको जानकारी हो जाती है कि हमारी शिकायत यहाँ पर दोबारा पुलिस में करने गई है, क्योंकि इससे पहले भी जब दुष्कर्म का मुकदमा हुआ था उसके बाद वो जेल भेज दिया गया था। जिसने दुष्कर्म किया था उसके बाद अक्टूबर में जमानत पर छूट कर आया था। उसके बाद से यहाँ पर लगातार रंजिश चल रही थी और रंजिश के चलते यहाँ पर रेप पीड़िता को बार बार मुकदमा वापस लेने का दबाव बनाया जा रहा था। जब रेप पीड़िता यहाँ पर अपने मुकदमे को लेकर पुलिस के पास जा रही थी कि यहाँ पर हम पर दबाव बनाया जा रहा है, और जब पुलिस के पास जाकर वह लौट रही थी तो वहां पर जो दुष्कर्म करने वाले आरोपी के भाई ने रेप पीड़िता की नृशंस हत्या कर दी। पहले कुल्हाड़ी से मारा, फिर रेप पीड़िता की भाई की भाभी के सामने वहां पर ताबड़तोड़ प्रहार किए। दर्दनाक मौत हुई, नृशंस हत्या हुई। पर यहां पर राजनीति भी शुरू हो गई, क्योंकि राजनीति यहां पर समाजवादी पार्टी ने कह भी दिया है कि uttar pradesh में जंगल राज है। कांग्रेस बोल चुकी है जंगल राज है और यहां पर बेटियां असुरक्षित हैं। योगी सरकार कानून व्यवस्था पर बड़े बड़े दावे करती है, पर एनसीआरबी की रिपोर्ट और लगातार हो रही घटनाएं बताती हैं कि महिलाओं के बारे में भले ही हम लोग बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, महिला आरक्षण बिल यहाँ पर लेकर आए हैं, महिलाओं को लेकर तमाम तरह की योजनाएं लाए हुए हैं, पर महिला की सुरक्षा नहीं कर पा रहे हैं। सरकार बोलती है कि हमारी सरकार में दबंगों के हौसले बुलंद नहीं बल्कि जमींदोज हो चुके हैं। लोग तख्ती ले लेकर थाने में सरेंडर कर रहे हैं, लोगों के खिलाफ बड़ी बड़ी कार्रवाई हो रही है, संगठित अपराध को खत्म कर दिया गया है और बुलडोजर नीति चरम पर है। पर अगर बुलडोजर नीति चरम पर है और तमाम चीजें व्यवस्थाएं बेहतर चल रही हैं, तो ये घटना देने वाले लोग कौन हैं, घटना लेने वाले, अंजाम देने वाले लोग कौन हैं, इनकी क्षमता कैसे हो जाती है कि सरेआम हत्या कर देते हैं। देवरिया में भी बड़ा मामला, Kaushambi से इससे पहले भी आपको 2 दिन पहले बता दूं कि एक हिस्ट्री शीटर की भी सरेआम मारपीट कर हत्या कर दी गई थी।
इससे पहले अगर बात करें तो अंबेडकर नगर का वाकया भी आपको याद होगा। अंबेडकर नगर में जो सोहरे थे वो छेड़छाड़ कर रहे थे, लगातार पीछा कर रहे थे और उस दौरान जिस तरह से लड़की गिरी और लड़की के गिरने के बाद वहां पर उसकी भी यहां पर मौत हो जाती है। मानवता शर्मसार, पर यहां पर ना जाने क्यों सरकार को कुंभकर्णी नींद से जगाने की समाजवादी पार्टी को ट्वीट करना पड़ रहा है। पर महत्वपूर्ण पहल यहां पर यह भी है कि इतनी बड़ी बड़ी घटनाएं हो जाती हैं, उसके बावजूद भी जो विपक्षी पार्टियां हैं वो केवल ट्वीट करके अपना पल्लू झाड़ ले रही हैं। तो यहाँ पर अगर सत्ता पक्ष सो रही है तो विपक्ष भी यहाँ सो रहा है और कहने में मुझे कोई गुरेज नहीं है। केवल यहाँ पर ट्वीट करके अपनी संवेदनाओं को व्यक्त करना ये विपक्ष की नीति नहीं है, ना विपक्ष की नीति कभी हमारे भारतीय लोकतंत्र में पुराने इतिहास से रही है। समाजवादी पार्टी विपक्ष में शामिल है और समाजवादी पार्टी आंदोलन से, संघर्ष से जन्म लेने वाली पार्टी है, पर फिलहाल वो पार्टी भी यहाँ पर केवल ट्वीट से अपनी खाना पूर्ति कर रही है। अगर सरकार उसके मुताबिक कुंभकर्णी नींद में सोई हुई है तो सरकार को जगाने की जिम्मेदारी भी यहाँ पर विपक्ष की है। जनता ने आपको भी यहाँ वोट दिया है और आप भी यहाँ पर 100 से ज्यादा सीटों के साथ मुख्य विपक्ष और मजबूत विपक्ष की भूमिका में हो। केवल विपक्ष का काम यहाँ पर सरकार पर ट्वीट करके काम नहीं चलाना, बल्कि यहाँ पर अगर सरकार यहाँ पर गंभीर नहीं है तो उसको जगाना भी आपका काम है। हम खबर नवीस जगाते रहते हैं और इसलिए हमें चर्चा भी रखी है और महत्वपूर्ण चर्चा है। हमारे साथ मेहमान जुड़ चुके हैं। प्रवक्ता भाजपा से विवेक श्रीवास्तव अपना पक्ष रखेंगे, प्रवक्ता समाजवादी पार्टी से अरविंद प्रताप सिंह अपनी राय देंगे और विशाल कुमार यादव कांग्रेस से अपनी राय देंगे। आप सभी का इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। तो मेरा पहला सवाल रहेगा प्रवक्ता भाजपा से विवेक भाई,
जी।
दीपक जलाइए, रिकॉर्ड बनाइए, अच्छा अच्छा काम करिए, सबमिट कराइए और बेहतर काम करिए, तमाम तरह की योजनाएं लाइए, महिला आरक्षण बिल भी लाइए और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा भी लगाइए। तमाम तरह की चीजें बड़ी अच्छी है, मुझे बड़ा अच्छा लगता है सुनने में, सुनता हूं मैं।
जी।
पर धरातल पे जो दिक्कतें हैं उसको लेकर कैसे बेहतर करेंगे?
हम्म,
मैं मानता हूं प्रदेश बड़ा है और यहाँ पर कानून व्यवस्था को इतना चाक चौबंद करना आसान नहीं है, पर शुरुआत तो करनी पड़ेगी।
हम्म।
क्यों ऐसी व्यवस्था लागू नहीं होती, क्यों ऐसी व्यवस्था शुरू नहीं होती है कि यहाँ पर किसी की इतनी बड़ी घटना को सरेआम अंजाम देने में सोचना पड़ जाए? यहाँ कोई सोच विचार नहीं और खुलेआम यहाँ पर कानून व्यवस्था को चुनौती देते हुए घटना को अंजाम दिया है। डर नाम की चीज नहीं है, आप बोले डर है, अब एक कैसा डर है और किनके मन में डर है वो बता दीजिए, और अगर इस तरह घटनाएं हो रही हैं तो क्यों हो रही हैं?
देखिए गौरव जी, जिस तरह की घटना घटी है अपने आप में बहुत दुखद है
जी जी
और बहुत ही दुर्दांत तरीके से हत्या हुई है।
जी।
परंतु विषय यह है
जी।
कि क्या कानून ने अपना काम नहीं किया?
अच्छा।
जब पहली बार दुष्कर्म की रिपोर्ट आई, पुलिस ने उसको पकड़ करके जेल भेजा।
अच्छा।
1.5 साल बाद आरोपी छूट के आया बेल पे।
जी। जी।
बेल प्रशासन तो नहीं देता,
अच्छा।
बेल अदालत देती है।
अच्छा अच्छा।
और इसी अक्टूबर में आया था छूट के, और उसके घर वाले सुलह की बातचीत यहाँ से कर रहे थे।
हम्म।
लड़की दोबारा थाने गई, लौटते समय
अच्छा।
उसका भाई जो शराब पीता था, शराब के नशे में उसने इनकी हत्या कर दी।
ठीक।
रंजिशन हत्याएं गौरव जी किसी भी शासन में बंद नहीं होती।
अच्छा अच्छा।
आप रंजिशन हत्याओं को लेकर के आप किसी प्रदेश की कानून व्यवस्था को कटघरे के घेरे में नहीं ला सकते।
हम्म। अच्छा।
uttar pradesh में महिला अपराधों में सजा सुनाने की दर पूरे देश में सबसे ज्यादा है।
नहीं, अपराध कराते रहेंगे, सजा दिलाते रहेंगे, यही करेंगे क्या?
नहीं नहीं, देखिए, अपराध सरकार नहीं कराती, अपराध लोगों की गिरी हुई मानसिकता कराती है।
अच्छा। नहीं तो आप सजा दिलाने में अपना पीठ थपथपा रहे हैं तो अपराध रोक लीजिए, सजा जरूरत ही नहीं पड़ेगी। हाँ हाँ, सुना दीजिए।
मेरी बात सुन लीजिए, अपराध कभी रुकते नहीं हैं, कम ज्यादा होते हैं,
अच्छा। अच्छा।
कम ज्यादा होते हैं, उसके दुर्दांत तरीके रुकते हैं। जैसे अपहरण, संगठित अपराध, बड़े बड़े गिरोहों को तो कमर तोड़ी जा सकती है, लेकिन रंजिशन हत्याएं ये किसी भी शासन में बंद नहीं होती।
जी। अच्छा अच्छा। अच्छा। अच्छा।
हाँ, उनको कड़ी से कड़ी सजा दी जा सकती है।
अच्छा अच्छा। अच्छा
इसमें भी प्रशासन ने अपना काम किया तो आरोपी 1.5 साल बाद छूट के आया है।
अच्छा।
जमानत अदालत देती, जमानत सरकार नहीं देती। गौरव जी, सरकार का काम है आरोपी को पकड़ करके अदालत के दहलीज तक ले जाना।
अच्छा अच्छा, ठीक है। सरकारी वकील पैरवी तो कर सकता है, जमानत ना दी जाए।
ये सारे के बाद पैरवी के बिना 1.5 साल नहीं उसकी बेल रुकी होगी, बिना अपोज के 1.5 साल बेल नहीं रुकती।
हाँ। ठीक है। अच्छा।
1.5 साल बेल नहीं हुई, लोअर से सेशन से तो नहीं हुई बेल।
हम्म। अच्छा।
ये वही देश है जहां पे 12 न्यायाधीशों में से 11 ने अतीक अहमद का मुकदमा सुनने में बंद किया, 12वें ने बेल दे दी।
जी। हम्म।
तो 1.5 साल बेल नहीं हुई,
अच्छा।
तो इसका मतलब कि सरकारी वकीलों ने अपोज किया, उसके बेल की welcome तो नहीं किया होगा।
अच्छा, ठीक है। अच्छा।
इसके बावजूद भी अदालत सर्वोच्च है, अपर हैंड है, उसके पास जमानत देने का अधिकार है।
हम्म। चलिए।
एक ये भी विश्व प्रश्न यहाँ उठता है, कैसे घृणित अपराधों में अदालतें जमानत देती ही क्यों हैं?
हम्म। चलिए।
तो आपका कहना है घटनाएं होती रहती है, इसको रोक नहीं सकते, तो पीप न थपा पाइएगा आगे जाके कि हमने कानून का राज है।
नहीं, सजा कराते हैं। सुनिए, सुन लीजिए, सरकार का काम है कानून बनाना, सरकार का काम है आरोपियों को पकड़ कर अदालत की दहलीज तक ले जाना, उनको सजा सुनाने का काम अदालत का है, बेल देने का काम अदालत का है।
हाँ हाँ, आपने कहा है अभी। हाँ अच्छा विवेक भाई, आपका काम है कि आप कह रहे हैं कि सरकार काम अपराध रोकना नहीं है, ये दोनों प्रवक्ता भी सुन रहे हैं, आप कह रहे हैं अपराध रोकना काम नहीं है सरकार का,
अपराध रोक, सुन लीजिए, अपराध रोकना, अपराध पर कड़ाई से नियंत्रण करना हमारा काम है।
यानी आप कोशिश करेंगे बस अपराध करो, मैं पकड़ेंगे जेल भेज देंगे।
आप सुन लीजिए, बिल्कुल
अच्छा, अपराध कराएंगे। और
अपराध हम कराते नहीं, अपराध जिसको अपराध देखिए, अपराध आपकी मानसिकता कराती है।
अरे आप ही बोल रहे हैं कि अपराध रोक नहीं पाएंगे, अब आप ही बोल रहे हैं विवेक भाई कि अपराध हम रोक नहीं पाएंगे, हाँ होगा तो यहाँ सजा देंगे।
मेरी बात सुन लीजिए, कड़े से कड़ा कानून अदालतें बना, सरकार बना चुकी।
हाँ जी हाँ
इस मामले में भी आरोपी पकड़ के जेल भेजा गया, 1.5 साल बाद जेल से छूट के आ रहा है।
अच्छा अच्छा अच्छा, चले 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 ठीक है।
जमानत सरकार थोड़ी देती, जमानत अदालत ने दिया है।
फिर ना जाने कौन वो लोग होते हैं जो विधानसभा के सामने आके और मुख्यमंत्री आवास के सामने आके आत्महत्या का प्रयास भी करते हैं।
आप सरकार क्यों खतरे में खड़ा कर रहे हैं?
मैं उनकी चर्चा नहीं करूंगा। बेबे भाई बड़ी सुंदर सुंदर बातें कही।
जिन विषयों पे सुन लीजिए, जिन विषयों पे कार्रवाई नहीं हो पाती उन विषयों की आप चर्चा कर रहे हैं, लेकिन हमारे शासन में ऐसे मैक्सिमम विषयों पे कार्रवाई हुई है।
हाँ हाँ चलिए, अच्छा चलिए ठीक है, आपने कहा ये, चलिए ठीक है, आपने कहा ये घटनाएं हैं, तो फिर महोबा के क्रेशर व्यापारी वाली वो रंजिशन थी क्या?
जी
वो मणिलाल पाटीदार से रंजिश थी क्या उनकी, बता दीजिए।
कौन?
चलिए ठीक है, एक घटना और याद दिलाता हूँ। रामगढ़ ताल थाने का मामला है, गोरखपुर का मामला है, व्यापारी मनीष गुप्ता की हत्या हो जाती है, रंजिश थी क्या कोई?
जी जी,
आप अगर आपको मुझे नहीं पता रंजिश थी कोई
लेकिन जिस दरोगा ने क्या उसका घर भी ढाया गया नहीं ढाया गया?
नहीं। अरे ढाका वो ठीक भाई, भाई मैं तो रंजिश पूछ रहा हूँ, मैं तो आपसे सवाल पूछ रहा हूँ। चलिए एक बात और कर लेता हूँ, अभी हाल में ही संगठित अपराध की बात कर रहे थे,
मैं यही बता रहा हूँ। देखिए, मैंने आपको दो उत्तर दिया, आपने मेरी बात ध्यान से नहीं सुना, आपने मेरी बात को ध्यान से नहीं सुना।
सुना सुनाइए। हाँ
मैंने कहा अपराध आपकी मानसिकता कराती है और रंजिशन हत्या कभी बंद नहीं होती।
अच्छा
तो जिसकी मानसिकता खराब है वो अपराध करेगा।
अच्छा
अब मानसिकता के लिए जिस परिवेश में, जिस संस्कार में, जिस शिक्षा व्यवस्था में आदमी पला बड़ा है उसको वही रास्ते दिखते हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, चलिए ठीक है विवेक भाई, नाराज मत होइए। चलिए आपने कहा, चलिए चलिए, मैं आपकी बात पे एक और बात अच्छी बात करूंगा।
स्वस्थ मस्तिष्क कभी अपराध नहीं करता, स्वस्थ मस्तिष्क कभी अपराध नहीं करता।
विवेक भाई बिल्कुल बहुत अच्छा लगा, आपने एक बात और कही कि हमारी पुलिस पकड़ के जेल भेज देती है और उनको जेल भेज दिया जाता है और न्याय होता है। ठीक है, मणिलाल पाटीदार को आप 2 साल नहीं ढूंढ पाए थे, कौन पुलिस कहाँ चली गई थी आपकी?
टर्मिनेट कर दिया उसको, उसको टर्मिनेट कर दिया,
नहीं टर्मिनेट तो कर दिया, वो तो करेंगे करेंगे भाई, अपराधी में जब धाराएं लगी हुई हैं, 2 साल आपकी पुलिस ढूंढ नहीं पाई थी।
नहीं किया, टर्मिनेट किया, टर्मिनेट कर दिया।
जी नहीं, हाँ नहीं वो किया आपने, पर ढूंढ नहीं पाए थे, बाद में सरेंडर किया उन्होंने, आपको याद होगा।
हाँ, नहीं, सुन लीजिए, उसको टर्मिनेट किया।
हाँ हाँ हाँ
ऐसे बहुत से उदाहरण है आपके पास जिसमें एक आईजी साहब जेल में ही पूरा समय काट दिए, उनको पुलिस बाहर ढूंढ रही थी।
जी अच्छा
लेकिन इसको हमने टर्मिनेट किया।
अच्छा ठीक है, ठीक है। पर 2 साल में पकड़ नहीं पाए थे। चलिए ठीक है, चलिए चलिए ठीक है। प्रवक्ता सपा,
रविकांत लगता है आपको याद नहीं, रविकांत जी।
मुझे सब याद है बेबी भाई, मुझे ये भी याद है कि आप उसने सरेंडर किया था, आप उनको पकड़ नहीं पाए थे, ठीक है। संपत्ति कोर्ट कराई थी, मुझे याद है, राजस्थान में आप गए भी थे, मुझे सब याद है, पूरा मामला याद है, ठीक है।
जी, और उस दरोगा की क्या बुलडोजर चल गया जिसने मनीष गुप्ता की हत्या की थी गोरखपुर रामगढ़ ताल वाले थाने में।
चलिए ठीक है, चलिए ठीक है, चलिए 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 ठीक है, thank you so much. और यहाँ पर रविंद्र प्रताप सिंह बोलेंगे। रविंद्र भाई, विवेक भाई बोल रहे थे, मुस्कुरा रहे थे, ऐसी कौन सी बात बोल दी भाई? सही तो बोल रहा है भाई, इतनी बड़ा यहाँ पर बड़ा राज्य है और अपराध, ये रंजिश अपराध को नहीं रोक सकते भाई। भाई पुलिस ने कार्रवाई की, जेल भेजा, उसके बाद वो आया, उस लड़की शिकायत करने गई, शिकायत करके लौट रही थी, जानकारी हो गई, उसको मार दिया सरेआम। नशे का लती उसका भाई था जिसने पीड़ित का रेप किया था। पर यहाँ पर संगठित अपराध को रोक दिया गया, बुलडोजर चला रहे हैं।
नहीं, पीड़िता का भाई नशे का लती था, जो आरोपी था वो तो 1.5 साल बाद छूट के आया है, उसका बड़ा भाई।
हाँ हाँ वही बताया, हाँ उसका भाई, हाँ हाँ जी, वही बताया मैंने जी जी, उसका जी। प्रवक्ता सपा रमन भाई।
भारतीय जनता पार्टी की सरकार
अच्छा
किसी भी राज्य में हो या केंद्र में हो, वो जनहित के कार्यों के लिए नहीं आई हुई है।
अच्छा अच्छा, नहीं आई, अच्छा
कुछ व्यापारियों के लिए काम करती है, वो करती रहती है। ऐसे मुद्दे उठाएंगे तो ऐसे ऐसे झूठ बोला जाएगा।
अच्छा, झूठ बोला जाएगा, अच्छा
आपने कहा, हम लोगों ने कहा जंगल राज।
जी
2019 में माननीय उच्चतम न्यायालय ने कहा कि uttar pradesh में जंगल राज है।
लीजिए
उसके बाद में ठीक एक साल बाद एनसीआरबी, 2 साल बाद एनसीआरबी की रिपोर्ट आती है।
जी।
वो कहती है कि uttar pradesh में महिलाओं बच्चियों के खिलाफ सबसे ज्यादा अपराध पूरे भारतवर्ष में होते हैं।
जी
तीसरे नंबर पे बलात्कार होता है, तीसरे नंबर पे छेड़छाड़ होता है, तीसरे नंबर पे यौन अपराध होते हैं।
जी जी।
इसके बाद भी सरकार नहीं चेती क्योंकि वो व्यापारियों के सेवा में लगी हुई थी।
सेवा में लगी, अच्छा अच्छा।
उसके बाद घटनाएं घटित होती हैं। कुलदीप सेंगर के खिलाफ 5 साल तक एक लड़की लड़ती रही, उसका कुछ नहीं किया सरकार ने। डीजीपी कहते हैं माननीय विधायक, और इतना ढीठ विधायक कि जाके एसपी को धमका आता है। भारतीय जनता पार्टी नतमस्तक रहती है।
अच्छा अच्छा
लगे हाथ गायत्री प्रजापति का भी नाम ले लीजिएगा।
चिन्मयानंद को फरार घोषित कर दिया जाता है माननीय उच्चतम न्यायालय द्वारा।
अच्छा अच्छा
uttar pradesh सरकार उसके ऊपर से बलात्कार के मुकदमे वापस ले लेती है।
जी
प्रयागराज का विधायक है, उसके ऊपर बलात्कार का मुकदमा लगा।
जी
ये महोदय कह रहे थे कि कानून ने अपना काम किया, पीयूष रंजन पे क्या काम किया बता देंगे।
जी जी अच्छा
साक्षी महाराज आज से 20 साल पहले से बलात्कार के आरोपित हैं, उस पर कानून ने क्या काम किया ये बता देंगे।
जी
ब्रजभूषण शरण सिंह बलात्कार का आरोपी है, ठीक है, मामला वो दिल्ली में दर्ज है, केंद्र सरकार ने उसको बचा लिया।
अच्छा
अगर इन मामलों में कठोर कार्रवाई होती रहती तो कम से कम एक इससे ज्यादा दुर्दम घटना घटित हुई थी झांसी में, जहां एक रेप पीड़िता गई थी मुकदमा दर्ज कराने थाने में, एसओ ने बलात्कार कर लिया उसका।
जी
और दूसरी बलात्कार की रिपोर्ट कराने में हीला हवाली किया।
जी जी।
ऐसी घटना, उस बिटिया को मैं श्रद्धांजलि देता हूं जिसके साथ ऐसी घटना घटित हुई है, उस परिवार का संवेदनाएं।
अच्छा
ऐसी घटना उन्नाव में घटी थी कि जब वो रेप का आरोपी छूट के आता है तो उस बलात्कार पीड़िता को और उसके बच्चे के साथ वो जलाने का प्रयास करता है।
अच्छा। बिल्कुल।
क्या कानून ने काम कर लिया उसके बाद में?
लीजिए।
तो अगर इस प्रकार से, और ये बोलते हैं, आपने दो उदाहरण दिए, दोनों उदाहरणों में उन्होंने झूठ बोला। सबसे पहले सेंट्रल गवर्नमेंट के अधिकारियों को प्रदेश सरकार बर्खास्त नहीं कर सकती है, यह नियम है।
जी।
तो जो मणिलाल पाटीदार है वो केंद्र सरकार का एम्प्लॉई है, उसको uttar pradesh सरकार को अधिकार नहीं है बर्खास्त करने का।
ठीक है, जवाब लूंगा अभी।
दूसरा इन्होंने कहा गोरखपुर वाले कांड में कि उसका घर ढा दिया गया, उसमें 8 लोग आरोपित थे, 6 जब चार्जशीट दाखिल की गई 6 लोग को आरोप से निकाल के बाहर कर दिया गया
अच्छा,
और किसी का घर नहीं ढाया गया। मैं तो गोरखपुर का ही हूँ, किसी का घर नहीं ढाया गया है।
ये गोरखपुर के ही हैं। विवेक झूठ बोल रहे हैं आप सरेआम मंच पर, जवाब दीजिएगा अभी।
छोड़िए, फिर अदालत पे इन्होंने प्रश्न लगवा दिया कि अदालतें काम नहीं करती हैं।
हाँ।
अदालतें अगर काम नहीं कर रही होती तो भारतीय जनता पार्टी पूरे देश को बेच चुकी होती अब तक।
लीजिए।
ये अदालतों के काम करने का परिणाम है।
जी रविंद्र भाई, मेरा सवाल आपसे।
अदालतें काम करती हैं। अदालतों के
जी, आपने तमाम बातें कही और आपने उनको कटघरे में खड़ा भी किया, पर यहाँ पर इतनी घटनाएं हो रही हैं और आधी आबादी के खिलाफ यहाँ पर कुछ भी जो हो रहा है और आप लोग शांत बैठे हुए हैं, केवल ट्वीट कर रहे हैं। वो समाजवादी पार्टी कहाँ है जो सड़क पर आंदोलन करती थी? आप भी जानते हैं कि आप भी संघर्ष से निकली पार्टी है, पर ट्वीट से केवल खाना पूर्ति क्यों? ये भी समझ से परे है।
आपका प्रश्न
जी
मैं बताता हूँ, हाथ से करता हूँ।
जी
हाथरस में हमारे 6 कार्यकर्ता पकड़ के बंद हुए।
जी जी जी
हमारे सहयोगी संगठन में लोकदल के, राष्ट्रीय लोकदल के अध्यक्ष जयंत चौधरी पर लाठी लाठी पीटा uttar pradesh सरकार ने।
जी।
ये आंदोलन था।
अच्छा, बहुत समय हो गया उसको।
उन्नाव में पुलिस कुलदीप, नहीं मैं वो सुबह नहीं, अभी उन्नाव में पिछले साल की घटना है।
हाँ जी।
एक रेप पीड़िता को जलाने का प्रयास किया है उसके बालक के साथ में, उसमें 11 लोग।
अच्छा, तो साल दर साल प्रदर्शन करेंगे क्या? साल दर साल विरोध करेंगे क्या?
जी
साल दर साल, एक साल का वेट करेंगे रमेश भाई?
नहीं, सुन तो लीजिए, उसमें हमारे 11 कार्यकर्ता पकड़ के बंद हुए।
हाँ, सुना दीजिए। अच्छा।
तो ये घटना घटित हुई है और ये घटना जाने नहीं पाएगी।
जी
अभी आपने देखा होगा लखनऊ में ही बालिकाओं के साथ में 112 नंबर डायल के बालिकाओं के साथ में हम लोग खड़े रहे।
जी। अच्छा अच्छा।
हमारी एक नेत्री को खींच के पुलिस ले गई। क्या धरना प्रदर्शन नहीं हो सकता है?
बिल्कुल सकता भाई, ये हमारा अधिकार है, संविधान ने दिया है।
खाली बालिकाओं के साथ धरना प्रदर्शन हो रहा था, खींच के ले गई।
जी जी बिल्कुल जी।
और उसको खींच के ले गई। जो बालिकाएं धरना प्रदर्शन कर रही हैं उनके ऊपर FIR दर्ज किया।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है,
तो हम हर मामले को संज्ञान में लेते हैं, इसमें भी आपके पास जल्दी नतीजा आ जाएगा।
चलो ठीक है, देखते हैं। विशाल कुमार यादव, विशाल भाई हंसते थे, क्या हुआ भाई?
धन्यवाद।
घटना गंभीर थी, आपको हंसी आ गई विवेक भाई की बात पर, ऐसे क्या बोल दिया उन्होंने भाई? कहते रहे थे अपराध रोकते हैं, अपराध रोक नहीं पाएंगे, पर जो करेगा तो छोड़ेंगे नहीं, कार्रवाई तुरंत होगी, जेल भेजा जाएगा। संतुष्ट है आप?
वहाँ अपराध बौछार मात्रा में, चाहे uttar pradesh हो,
सबसे नंबर 1 स्थान पे है, चाहे महाराष्ट्र हो या मध्य प्रदेश हो।
अच्छा अच्छा
भाजपा की जहां जहां सरकार है वहां अपराध नंबर 1 में।
अच्छा,
देखिए, अभी भाजपा के प्रवक्ता ने कहा कि सरकार अपराध नहीं रोक चाहते अपराध को बढ़ा जाए, तभी इनके विधायक कुलदीप सिंह सेंगर से
एक लड़की लड़ती है 5 साल तक और उसको उसके पूरे परिवार को मार दिया जाता है।
जी
तभी इनके सांसद, उन गोंडा के सांसद, इनके महिला बेटियों ने आंदोलन किया और उस पर अत्याचार किया जा रहा था।
जी जी
भाजपा पूरी तरह से चाहती है कि केवल अपराध का बढ़ावा दिया जाए। किस तरह देखिए कुछ आंकड़े बता दें, एनसीआरबी के आंकड़े में uttar pradesh में हर साल 3,40,170 मामले दर्ज होते हैं और ये कहते हैं अपराध नहीं है।
जी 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 अच्छा,
uttar pradesh के सड़कों पर
किसी को गोली मारकर चला जाता है और भाजपा वाले कहते हैं कानून का राज है।
जी।
uttar pradesh की सरकार में कोर्ट में घुसकर किसी को गोली मारकर चला जाया जाता है और सरकार कहती है कानून का राज है। तो अगर आपका ये कानून का राज है तो बंद कीजिए अपनी ये गुंडा राज की सरकार, और जनता इस बार जो 27 में चुनाव होगी आपको कबाड़ के फेंकने का जवाब देगी।
अच्छा अच्छा,
ये लोग बंद बैठे केवल अपराध को बढ़ावा देने के लिए। आपराधिक मानसिकता की भाजपा के लोग आज सबसे ज्यादा आपराधिक मानसिकता के भाजपा के एमपी और एमएलए है, उनको तो ये कार्रवाई करती नहीं, तो आम लोगों पर क्या कार्रवाई करेंगे जब ये अपने एमपी एमएलए पर कार्रवाई नहीं कर पा रहे। कुलदीप सिंह सेंगर किसके एमपी एमएलए थे? हाँ, तो एक सांसद है जिनके खिलाफ नाम मैं नहीं लेना चाहूंगा, उस सांसद के खिलाफ देश की महिला खिलाड़ी बेटियां बैठी थी धरने पर, उसके खिलाफ उन्होंने क्या एक्शन लिया?
जी जी जी,
इनकी सरकार, इनकी पार्टी के लोग, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, राष्ट्रपति, प्रदेश के मुख्यमंत्री सारे मौन व्रत धारण किए हुए थे और आज लंबा लंबा डीलिंग दे रहा है कि हमारी सरकार में कानून का राज है। आपकी सरकार में का रिपोर्ट पता है कि आपकी सरकार में रोजाना हर साल 4 लाख से अधिक अपराध दर्ज होती है। तो बताइए क्या आपकी सरकार अपराध नहीं हो रहा है?
ठीक है विशाल, दोबारा आता हूँ आपके पास, दोबारा आता हूँ, आवाज स्पष्ट नहीं आ रही है।
चलो इन्होंने पहले ही कहा दिया कि अपराध नहीं, इन्होंने पहले ही कर दिया, इनका धन्यवाद कि इन्होंने आज स्पष्ट किया कि हमारी
विशाल, आपकी आवाज स्पष्ट नहीं आ रही है, आवाज स्पष्ट करिए, दिक्कत आ रही है आपकी आवाज में, मुझे स्पष्ट नहीं आ रहा।
भाजपा के।
मैं प्रवक्ता भाजपा को लेता हूँ, फिर दोबारा आपके पास आता हूँ। वे भाई, यहाँ पर रविंद्र भाई ने आपसे कहा आप झूठ क्यों बोलते भाई?
जी।
सरेआम मन से झूठ बोल रहे हैं आप, आपको हम्म
देखिए, ऐसा है, समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता को इस तरह की बदजुबानी की आदत है।
हम्म अच्छा,
जो मनीष गुप्ता हत्याकांड में मुलजिम थे, उसमें एसओ के घर बुलडोजर चला है, ये सारी चीजें पब्लिक डोमेन में। इन्होंने कहा पाटीदार को uttar pradesh सरकार बर्खास्त नहीं करती, uttar pradesh सरकार रिपोर्ट नहीं भेजती तो क्या समाजवादी पार्टी कार्यालय से रिपोर्ट गई थी?
हाँ। अच्छा।
तमाम नाम लेने में गायत्री प्रजापति का नाम भूल जाते हैं।
अच्छा।
जो इनके मुख्यमंत्री आवास के बगल बलात्कार कर रहा था।
अरे गायत्री प्रजापति आप एक नाम लेते हो तो आपके 5-6 नाम गिना रहे हैं।
नहीं, हम सुन लीजिए, मैं सारे नामों पे चर्चा करूंगा।
एक से 5-6 नाम कैसे लड़ाएंगे भाई? हाँ
मैं तो 52 नाम गिना दूंगा, 52।
लीजिए, 52 नाम गिना देंगे, आप एक ही नाम गिनाते प्रजापति बस।
जो मुख्यमंत्री आवास के बगल बलात्कार किया और उसकी जब उसको टिकट देकर प्रचार करने अखिलेश यादव जी गए थे।
लीजिए।
ये कुलदीप सिंह सेंगर का नाम लेते हैं, ये कहते हैं अदालतें क्या करे, सुन लीजिए।
जो झूठ बोले उसको सही बतावें तथ्यात्मक के साथ।
एमपी एमएलए कोर्ट की स्थापना हमारी सरकार ने किया, सारे सांसदों विधायकों के मुकदमे उसमें सुनकर के त्वरित निर्णय किए जा रहे हैं।
हाँ। अच्छा।
कुलदीप सिंह सेंगर मामले में सजा हो चुकी है।
गौरव जी, एक प्रश्न पूछ लीजिए कि मणिलाल पाटीदार को कब बर्खास्त किया, किस सरकार ने बर्खास्त किया?
इसी तरह तमाम ऐसे मुकदमे जिनकी चर्चा कर रहे हैं उसमें अदालतें अपना फैसला दे चुकी है। इन्होंने कहा हमने अदालत पर सील लगाया।
पूछता हूँ रविन्द्र, पूछता हूँ, दोबारा आता हूँ आपके पास ही। सुन लीजिए पहले इनको। हाँ,
ठीक।
सुन लीजिए गौरव जी, इन्होंने कहा कि हमने अदालतों पर सील लगाया।
विवेक से जवाब दे रहे हैं। हाँ हाँ सुनाइए।
भाई देखिए, पुलिस का कार्य गौरव जी मुलजिम को पकड़ के अदालत की दहलीज तक ले जाना होता है।
अच्छा।
उसके बाद सारा विषय अदालत के निर्देश पे होता है।
विवेक भाई, पुलिस का काम अपराध को रोकना भी है भाई, ये तो बोलिए। पुलिस खड़ी रहती है चौराहे चौराहे पे ही तो करती है, अपराध रोकती भी तो है।
मेरी बात सुन लीजिए
ये तो आपको दूसरी व्याख्या कर रहा है पुलिस का काम।
गौरव जी,
जी जी सुना लीजिए।
सुन लीजिए गौरव जी, आप सारी जनता के पीछे पुलिस लगा सकते हैं, आप 22-24 करोड़ आबादी के पीछे तो पुलिस नहीं लगा सकते ना।
हाँ हाँ, नहीं लगा सकते, मैं भी जानता हूँ। नहीं लगा सकते। हाँ।
तो अब अगर अपराध हुआ है तो उसके तत्काल आरोपितों को पकड़ना पुलिस का काम है।
अच्छा।
और उनको अदालत की दहलीज तक ले जाना पुलिस का काम है।
जी।
आप ये सोचिए कि हम पुलिस को कोई सपना आता है कि भले यहाँ अपराध हो सकता है, ये ऐसी कोई व्यवस्था अभी पुलिस के पास नहीं है।
नहीं आता है जी।
तो जो अपराध हो रहे हैं उस पर त्वरित कार्रवाई होनी चाहिए।
अच्छा।
वो समय 24 घंटे, 48 घंटे, 72 घंटे से ज्यादा का नहीं होना चाहिए आरोपितों को पकड़ने में।
अच्छा।
और आपने देखा कि हमारी पुलिस ने ऐसे घृणित मामलों में त्वरित कार्रवाई की है, और अगर जरा भी मुलजिम इधर उधर हुए तो बुलडोजर लेकर के पुलिस उनके घर पहुंची भी है।
अच्छा। जी ठीक है, चलिए चलिए ठीक है।
हालात इस तरह के आरोपितों ने छाती पर तख्ती लगा लगा के अदालतों में सरेंडर किया है। तो इसलिए आप uttar pradesh पुलिस प्रशासन को इस मामले में कटघरे में खड़ा नहीं कर सकते।
हाँ नहीं, मैं खड़ा नहीं कर रहा हूँ, मैं तो आपको खड़ा कर रहा हूँ।
कानून व्यवस्था के मोर्चे पे सरकार पास है।
मैं पुलिस को खड़ा ही नहीं कर रहा, मैं तो आपको खड़ा कर रहा हूँ। पुलिस को खड़ा करूंगा भाई।
नहीं, सुन लीजिए भाई, सुन लीजिए, आप uttar pradesh सरकार को भी कानून व्यवस्था के मुद्दे पे घेर नहीं सकते।
जी। मैं बोलिए। हाँ अच्छा
कानून व्यवस्था के मुद्दे पे uttar pradesh सरकार नंबर 1 है।
अच्छा ठीक है,
आपने देखा महिला अपराधों में सर्वाधिक सजा uttar pradesh में हुई है और ये आंकड़ा पूरे पूरे इंडिया में सबसे ज्यादा है।
चलिए बे भाई
राष्ट्रीय औसत 26.6% से भी ज्यादा uttar pradesh में आंकड़ा है 59.1%।
बहुत अच्छी बात कही बे भाई, मैं आपकी बात संतुष्ट हूँ। आप सजा दिलाने में माहिर हैं और सजा दिला रहे हैं, मैं आपकी बात से समर्थन करता हूँ, संतुष्ट हूँ।
जी
पर सजा दिलाने से पहले उन अपराधों को रोका जा सकता है।
जी
मैं आपको पुलिस की एक भूमिका और बताता हूँ। पुलिस को आपने कहा पुलिस पकड़ती है, जेल भेजती है, सजा दिलाती है।
जी बताएं जी।
पुलिस डर भी पैदा करती है विवेक भाई, डर भी पैदा करती है पुलिस कि अपराधी अपराध करने से पहले थर थर कांपे। रोमियो स्क्वाड यहाँ पर डर पैदा करता है कि सौदे छेड़छाड़ ना कर पाए।
अच्छा
पुलिस अपराधियों को रोकने के लिए डर पैदा करती है और ये सरकार का काम है आपका।
गौरव जी, गौरव जी, गौरव जी, गौरव जी मेरी बात सुन लीजिए।
पुलिस का काम केवल यहाँ, सुन लीजिए मेरी बात को, पुलिस का काम केवल सजा दिलाना नहीं होता है विवेक भाई, पुलिस यहाँ पर अपराध को रोकती भी है।
गौरव जी ये मैटर, गौरव जी ये मैटर, गौरव जी आप विषय से डिरेल हो रहे हैं।
जी मैं डरल नहीं हो रहा हूं, आप यहाँ पर पुलिस की कोई अलग ही व्याख्या कर रहे हैं, मैं आपको सही व्याख्या बता रहा हूं।
गौरव जी सुन लीजिए, अरे आप पहले पूरी बात सुन लीजिए, पहले पूरी बात सुन लीजिए।
जी बोल लीजिए, सुना लीजिए
ये विषय आपसी मोहब्बत से, शादी के वादे से सेक्स का था, जिसको दुष्कर्म का रूप देकर के मुकदमा लिखाया गया।
जी। अच्छा,
आप इस पूरे प्रकरण को समझ लीजिए पहले।
यानी अगर मोहब्बत के बाद दुष्कर्म होगा तो वो संजीदा नहीं है, वो गंभीर नहीं है।
ये विवाह का, मेरी बात सुन लीजिए।
जी जी सुना दीजिए।
ये शादी का झांसा देकर के दुष्कर्म का मामला था।
ठीक है।
इसका मतलब पीड़िता और आरोपी दोनों की पहले से जान पहचान थी और उसके बाद दुष्कर्म का मुकदमा लिखा गया।
अच्छा अच्छा
उस मुकदमे में पुलिस ने कार्रवाई की, 1.5 साल बाद आरोपी छूट के आया।
अच्छा
दोनों परिवार एक दूसरे को जानते थे, दोनों परिवारों में सुलह सफाई की बात चल रही थी और वो पीड़िता जब दोबारा थाने गई तो उसी इस तरह की घटना को अंजाम दिया गया।
अच्छा
ये घटना उस तरह की नहीं है।
अच्छा,
ये दोनों लोग एक दूसरे को पहले से जानते थे और एक दूसरे से शादी के वादे में थे।
चलो मैं समझ गया समझ गया समझ गया समझ गया, ठीक है।
इसको समझने की कोशिश करिए।
मैं रमन भाई को लेता हूँ, बोलिए रमन भाई जल्दी बोलिए, कमेंट दीजिए आखिरी भाई। रमन भाई समय हो गया जी। रमन भाई आपको मेरी आवाज नहीं आ रही क्या? रमन प्रताप सिंह
ट्वीट में चले गए होंगे।
शायद चलेगा। रमन भाई, विशाल कुमार आ रहा हूँ, आखिरी कमेंट दीजिए।
कि उनकी सरकार अपराध रोकने में असक्षम है, इस बात को उनको धन्यवाद मैं देना चाहूंगा। इनकी सरकार के विधायक, मंत्री, एमएलए सारे लोग अपराधी हैं, भ्रष्टाचारी हैं। इसका प्रमाण आप कुलदीप सिंह सेंगर और ब्रजभूषण शरण सिंह से ले सकते हैं।
ठीक है,
ब्रजभूषण शरण सिंह ने देश के खिलाड़ी बेटियों पर अत्याचार किया और इनके विधायक
ये औरत को तंदूर में काट के भूल डालने वाले लोग ये क्या क्या उपदेश देंगे महिला अपराधों पे?
देखिए
क्यों ऐसे गंदे लोगों को बैठा लेते हैं आप गौरव जी?
मैंने आपकी बातों को सुना, आप भी मेरी बातों को सुना।
ये अपनी पत्नी को तंदूर में काट के भूल डालने वाले लोग इनको कहाँ बैठा लेते हैं आप महिला अपराधों बात करने के लिए? किस मुंह से महिला अपराधों बात करेंगे?
चले हो। अरे भाई प्रवक्ता कांग्रेस बोल रहा भाई।
ये किस हैसियत से बात करेंगे? ये अपनी पत्नी को तंदूर में काट के भूल डालते हैं। ये ये क्या महिला अपराधों बात करेगी, तो कौन नसीहत लेगा देश में?
कार्रवाई नहीं किया,
चलिए हो गया, चलिए हो गया, हो गया।
कार्रवाई।
आप सभी का इस कार्यक्रम में जुड़ने के बहुत धन्यवाद। तो यह चर्चा बड़ी महत्वपूर्ण चर्चा यहाँ पर तमाम तरह की व्याख्या के साथ खत्म हुई। यहाँ पर प्रवक्ता भाजपा ने एक अलग तरह की व्याख्या दी। उन्होंने बताया कि यहाँ पर पुलिस का काम जेल भेजना है, अपराधी सजा दिलाना है, पर पुलिस का काम यहाँ पर डर पैदा भी करना है। पुलिस का काम यहाँ पर अपराध को रोकना भी है। जब हम डर होगा और अपराध को रोकने की कवायद शुरू होगी तो लोगों को लगेगा कि हाँ, सरकार बहुत सख्त है और अगर यहाँ पर हम अपराध करेंगे तो हमें छोड़ा नहीं जाएगा। केवल तख्ती लेकर थाने में सरेंडर करना, बुलडोजर चलाना और अपराधियों को नेस्त नाबूद करना नीति नहीं होती। नीति यहाँ पर अपराध को रोकने की भी होनी चाहिए और जब अपराध की नीति आप बनाएंगे और रोकेंगे तभी बेहतर समाज का निर्माण होगा, अन्यथा इस तरह की घटना होती रहेंगी और हम एक दूसरे पल्लू झाड़ते रहेंगे। कोई ट्वीट करेगा, कोई यहाँ पर संवेदना व्यक्त करेगा, और उस परिवार का क्या जिसकी बेटी चली गई है। दर्द सबको है, दर्द हमको भी है, पर शायद ये दर्द अगर शासन में और सत्ता पक्ष को और विपक्ष दोनों को हो जाए तो शायद यहाँ पर कुछ निर्णय भी हो पाएगा, कुछ परिणाम भी निकलेगा। और जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा है और जो हमारी आधी आबादी है वो यहाँ पर सकुशल सुरक्षा के साथ रह भी सकेगी। तो आज की चर्चा में इतना ही। नमस्कार।